सुप्रभात छात्रों, स्वागत है आपका आज की hindi कक्षा में। तो बच्चों, पिछले सेशन में हमने पाठ दस शिक्षा की महिमा कहानी में पढ़ा था कि गांव की स्थिति कैसी थी, रविंद्र कैसा छात्र था अथवा सरकार द्वारा विदेशी कंपनी को कार बनाने का कारखाना खोलने की अनुमति दी गई थी। आइए जानते हैं इसकी आगे की कहानी, किंतु सर्वप्रथम हम इनके कठिन शब्दों की चर्चा करेंगे। तो आ जाइए अपनी पुस्तक उमंग के पाठ दस शिक्षा की महिमा के पेज सेवेंटी पर। सेकेंड पैराग्राफ की थर्ड लाइन में वर्ड देखिए, भर्ती मीन्स प्रवेश। बेटा प के पैर में पदेन है जो कि हल्के र की आवाज़ देता है। अगला वर्ड है बर्दाश्त। बेटा बर्दाश्त में श हाफ आएगा, मीन्स सहन। आगे है तनख्वाह। तनख्वाह में भी ख हाफ है, मीन्स वेतन। आगे बढ़ते हैं सुनहरा अवसर मीन्स गोल्डन अपॉर्चुनिटी। अपॉर्चुनिटी के स्पेलिंग देखिए, O double P O R T U N I T Y. Next is खर्च। खर्च में च के ऊपर क्या है, रेफ, जो हल्के र की आवाज़ देता है। खर्च मीन्स एक्सपेंसेस। आगे बढ़ते हैं हालात। हालात मीन्स स्थिति। स्पेलिंग देखिए, आधे स को छोटी ई, थ त को छोटी ई। बेटा यहाँ पर चाहे हमने छोटी ई की मात्रा स को लगाई है क्योंकि वह हाफ है, लेकिन बोलते समय हम छोटी ई का प्रयोग थ के साथ करेंगे, स्थिति। आगे है कर्ज। कर्ज में ज के पैर में बिंदी और ऊपर रेफ, कर्ज मीन्स उधार। आइए आगे बढ़ते हैं। बाकी आधे means remaining half, R E M A I N I N G, remaining H A L F, half. आगे है समझाने की कोशिश मीन्स ट्राई टू एक्सप्लेन। आगे बढ़ते हैं बेकार। बेकार मीन्स व्यर्थ। व्यर्थ में व हाफ आएगा और थ के ऊपर रेफ आएगा। आगे है घोषित हुआ means declared, D E C L A R E D. आगे है राज्य। राज्य मीन्स स्टेट। आगे है घोषणा। बेटा घोषणा मीन्स ऐलान।
आगे बढ़ते हैं उत्साहित होकर। उत्साहित के स्पेलिंग पढ़िए। उ आधा त स को आ ह को छोटी ई त। उत्साहित मीन्स जोश में आकर। आगे है कोसने। कोसने मीन्स बुरा भला कहने। अब आप पेज नंबर सेवेंटी वन पर आ जाइए। आगे है तमतमाता हुआ मीन्स हड़बड़ाता। आगे है परिसर में। बेटा परिसर में मतलब ज़मीन में। आगे चलते हैं सपरिवार। सपरिवार मीन्स परिवार सहित। आगे है व्यर्थ। व्यर्थ मीन्स बेकार। आगे उचित। उचित मीन्स सही। आगे हिदायत। हिदायत मीन्स अनुदेश। आगे बढ़ते हैं आर्थिक स्थिति। बेटा आर्थिक में थक को छोटी ई और ऊपर क्या आएगा? रेफ। Economical condition E C O N O M I C A L condition C O N D I T I O N. आगे बढ़ते हैं अड़िग। अड़िग मीन्स अटल। आगे है कम से कम मीन्स एटलीस्ट। बेटा लीस्ट के स्पेलिंग देखो, L E A S T least. बेटा आगे है आग बबूला। बेटा यह एक मुहावरा है। आग बबूला मीन्स क्रोधित होना, और क्रोधित पे हमने क के पैर में क्या लगाया है? पदेन। आगे बढ़ते हैं धमकाया। धमकाया मीन्स डराया। हमारा अगला शब्द है विपरीत। बेटा विपरीत का अर्थ है उल्टा। उल्टा में ल हाफ आएगा। अगला है धावा बोल दिया। तो बेटा यह भी एक मुहावरा है। धावा बोल देना मीन्स आक्रमण करना। बेटा यहाँ पर किसी सेना युद्ध के बारे में नहीं बताया जा रहा। आक्रमण से अभिप्राय यहाँ पर लिया गया है कि गांव वाले जो हैं वह प्रधानाचार्य को चेतावनी देने के लिए जा रहे हैं। अगला हमारा शब्द है समस्या। समस्या में स हाफ आएगा बच्चों। समस्या मीन्स प्रॉब्लम। आगे है कौड़ी। स्पेलिंग देखिए, क को बड़ा आओ, ड़ को बड़ी ई। कौड़ी means penny, P E double N Y. आगे है भक्तों। भक्तों means devotees, D E V O T double E S. आगे है तांता। बेटा तांता पे तकुआ, ऊपर चंद्रबिंदु, फिर तकुआ। तांता मीन्स भीड़। बेटा कठिन शब्दों की चर्चा तो हमने कर ली, चलिए अब जानते हैं इसकी आगे की कहानी को। तो आ जाइए अपने पेज नंबर 69 पर। गांव के गरीब परिवारों को मजदूरी मिल गई। दो साल बाद कारखाना तैयार हो गया और गांव के सभी नौजवानों की भर्ती कार बनाने के कारखाने में हो गई। तो बेटा इसमें बताया गया है कि कारखाने में भर्ती के कारण गांव वालों को व्यवसाय मिल गया था। आगे बढ़ते हैं। बारहवीं कक्षा की बोर्ड परीक्षा समाप्त हो गई। परिणाम आने में दो महीने का समय था। कारखाने में भर्ती पूरे जोश में थी। घर में खाली बैठे पुत्र को कोई बर्दाश्त नहीं करता है। रविंद्र को घर देख माँ ने पिता से कहा, अजी सुनते हो, गांव के सारे लड़के कारखाने में भर्ती हो रहे हैं। अपना रवि घर पड़ा है, कुछ बात करो। सुना है पाँच पाँच हजार रुपये महीना तनख्वाह मिल रही है। तुम ठीक कहती हो, कल सरपंच भी कह रहा था जल्दी भर्ती बंद हो जाएगी। ऐसे घर बैठे इतनी बढ़िया नौकरी के मौके कभी कभी मिलते हैं। कहकर आवाज़ लगाई, रवि। बेटा इस अनुच्छेद में माँ द्वारा घर पर खाली बैठे बेटे को कारखाने में नौकरी लगने के लिए प्रोत्साहित करने की बात कही गई है और रविंद्र के पिताजी भी अपनी पत्नी की सोच के साथ सहमत होकर उसे सुझाव देने के लिए पुकारने लगे। रविंद्र पढ़ने में व्यस्त था। शायद उसे एहसास था कि पिता कारखाने में नौकरी की बात करेंगे, इसीलिए पिता की आवाज़ अनसुनी कर दी। रवि, परीक्षा समाप्त हो गई है, अब नौकरी कर ले। कारखाने में सभी लड़के भर्ती हो गए हैं। यह सुनहरा अवसर है, इसे गंवाना नहीं। रविंद्र के पिताजी रविंद्र को नौकरी करने के लिए प्रेरित कर रहे हैं कि वह इस सुनहरी मौके को ना खोए, पर रुचि ना होने के कारण रविंद्र पिताजी की बात को अनसुनी कर रहा है। मैं आईएएस अधिकारी बनना चाहता हूँ, उसके लिए अभी और पढ़ना है। देख रवि, हम कोई अमीर नहीं हैं, हम पढ़ाई का खर्च नहीं उठा सकते।
आप खर्च की चिंता ना करें, प्रिंसिपल साहब ने कहा है कि वे मेरी छात्रवृत्ति की बात करेंगे। प्यारे बच्चों, यहाँ पर रविंद्र वार्तालाप के द्वारा अपने आईएएस बनने की इच्छा को अपने पिताजी के सामने व्यक्त कर रहा है, परंतु रविंद्र के पिताजी गरीबी के कारण पढ़ाई का खर्च ना उठाने की बात करते हैं और रविंद्र पिताजी को चिंता मुक्त होने के लिए प्रधानाचार्य द्वारा दिलवाए जाने वाले वजीफे की बात कर रहा है। आइए आगे बढ़ते हैं। देख रवि, तुझे घर के हालात तो मालूम ही हैं। तेरी दो बड़ी बहनों और भाई की शादी में कर्ज लिया था, जो आज तक चुका नहीं पाया। आधा खेत साहूकार पहले ही अपने नाम करवा चुका है, बाकी आधे खेत से बहुत मुश्किल से गुजारा होता है। एक दो साल बाद छोटी बहन भी शादी लायक हो जाएगी। आखिर कैसे मैं रकम का जुगाड़ करूँगा? घर बैठे बिठाए इतनी अच्छी नौकरी मिल रही है, तो अभी जा और भर्ती हो जा। तो बेटा, इस पैराग्राफ में बताया गया है कि घर में गरीबी के कारण रविंद्र के पिताजी उसकी आगे पढ़ने की इच्छा के साथ सहमत नहीं हैं और वह उसे घर की मजबूरियों का उलाहना देते हुए कारखाने में भर्ती होने के लिए कह रहे हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। रविंद्र ने लाख समझाने की कोशिश की, लेकिन सब बेकार। आखिर थक कर उसने कारखाने में नौकरी कर ली। रविंद्र को स्टोर में ड्यूटी दी गई। छः हजार रुपये का वेतन पाकर घर वाले खुश हो गए, लेकिन रविंद्र का मन दुखी था। दो महीने जैसे तैसे काटे। बारहवीं कक्षा की बोर्ड का परिणाम घोषित हुआ। दसवीं कक्षा में रविंद्र जिले में प्रथम आया था। इस बार वह पूरे राज्य में प्रथम रहा। राज्य सरकार ने आगे बढ़ने के लिए छात्रवृत्ति की घोषणा की, जिससे उत्साहित होकर रविंद्र ने कॉलेज में दाखिला लिया और नौकरी छोड़ दी। नौकरी छोड़ने की खबर मिलते ही रविंद्र के माता-पिता बहुत नाराज़ हुए और प्रिंसिपल को कोसने लगे। तो बेटा, माता-पिता के सामने रविंद्र की सारी कोशिशें नाकाम रही। अंततः वह छः हजार रुपये पर नौकरी करने लगा, किंतु इससे वह प्रसन्न न था। दो महीने की नौकरी करने के बाद जब वह दसवीं कक्षा के नतीजे में जिले में प्रथम आता है, राज्य सरकार द्वारा मिलने वाली छात्रवृत्ति की खबर सुनकर खुश हो वह कॉलेज में दाखिला ले लेता है। आइए आगे बढ़ते हैं।
शंकर तमतमाता हुआ घर से निकला और अपने साथ दो तीन पड़ोसियों को भी साथ ले लिया। प्रधानाचार्य को स्कूल परिसर में ही दो कमरों का घर मिला हुआ था, जहां वह सपरिवार रहता था। वहां पहुंचते ही सबने प्रधानाचार्य को खूब बुरा भला कहा। प्रधानाचार्य ने बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन सब व्यर्थ। थक हार कर प्रधानाचार्य ने कहा कि आपका लड़का है, जो आप उचित समझे वही करे। तो बच्चों, इसमें रविंद्र के पिताजी की क्रोध भरी अवस्था को दर्शाया गया है कि रविंद्र के नौकरी छोड़ने पर उसके पिताजी कुछ पड़ोसियों के साथ जाकर प्रधानाचार्य को बुरा भला कहते हैं और धमकाते हैं कि वो रविंद्र को भड़काना बंद करे। आइए आगे बढ़ते हैं। घर पहुंचकर रमाशंकर ने रविंद्र को हिदायत दी कि उसे आगे पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, वह नौकरी दोबारा शुरू कर दे। रविंद्र को कुछ नहीं सूझ रहा था। वह प्रधानाचार्य से मिला कि उसे क्या करना चाहिए। घर की आर्थिक स्थिति को देखते हुए परिवार के साथ रहकर वह आगे की पढ़ाई नहीं कर सकता है। घर से दूर रहकर अपना जीवन निर्वाह कैसे करेगा? प्रधानाचार्य ने समझाया कि उसकी छात्रवृत्ति पढ़ाई का खर्च वहन कर लेगी। यदि वह अपने परिवार को समझा सके तो उसके भविष्य के लिए उत्तम रहेगा। लेकिन रविंद्र का परिवार अपने फैसले पर अड़िग रहा। इस पैराग्राफ में घर पहुंचने के पश्चात रविंद्र के पिता उसे दोबारा नौकरी करने के लिए कहते हैं और रविंद्र चिंतित होकर प्रधानाचार्य से अपने शिक्षा से संबंधित खर्च के बारे में विचार विमर्श करता है और अपने फैसले पर अटल रहता है। आइए आगे बढ़ते हैं। रवि, कान खोल कर सुन ले, आगे पढ़ाई की कोई ज़रूरत नहीं है। नौकरी करेगा तो पैसे कमाएगा, पढ़ाई करेगा तो पैसे खर्च होंगे। जितने साल पढ़ने में लगाएगा तब तक कम से कम दो लाख रुपए बचा लेगा। लेकिन रविंद्र को पढ़ने की धुन थी, उसने कॉलेज में दाखिला ले लिया। यह सुनते ही रमाशंकर आग बबूला हो गया और रविंद्र को फिर धमकाया, आखिरी बार बोलता हूँ, घर में रहना है तो नौकरी कर ले, वरना घर से बाहर हो जा, मैं आगे पढ़ूंगा। प्यारे बच्चों, इसमें रविंद्र के पिताजी घर में रहने, नौकरी करने और पढ़ाई ना करने के लिए धमकाते हैं।
जबकि रविंद्र पिताजी को अपने पढ़ने के निर्णय के बारे में बता रहा है। आइए आगे पढ़ते हैं। यह सुनकर रमाशंकर ने रविंद्र को हाथ पकड़कर घर से बाहर कर दिया। माँ ने दरवाज़ा बंद कर दिया। रविंद्र अब क्या करे, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। वह प्रधानाचार्य के पास गया। रविंद्र को प्रधानाचार्य ने अपने घर पनाह दी। यह सोचकर कि हो सकता है दो चार दिन बाद रविंद्र के माता-पिता का गुस्सा शांत हो जाए, लेकिन इसके विपरीत उन्होंने गांव वालों के साथ प्रधानाचार्य के घर धावा बोल दिया और खुले शब्दों में चेतावनी दे दी कि वह गांव के बच्चों को भड़काना बंद कर दे, वरना उसे स्कूल में रहने नहीं देंगे। वह रविंद्र को अपने घर में नहीं रख सका। मजबूर होकर प्रधानाचार्य के घर से रविंद्र को जाना पड़ा। लेकिन वह घर नहीं गया, सीधे शहर की ओर रवाना हो गया। लेकिन समस्या रहने की थी। कॉलेज के पास एक मंदिर था, वह वहाँ कुछ देर बैठा रहा। रात को मंदिर बंद हो गया। सारी रात मंदिर परिसर में गुजार दी। उसकी जेब में फूटी कौड़ी नहीं थी, बस एक पैंट कमीज में घर से निकला था। सुबह मंदिर की घंटियों की आवाज़ से उसकी नींद खुली। पानी पीकर गुजारा कर लिया। भक्तों का तांता लगा और कुछ भक्तों के दिए प्रसाद से पेट की भूख शांत की। कॉलेज खुलने में अभी एक सप्ताह था। वह क्या करे, उसको कुछ समझ नहीं आ रहा था। दूसरी रात भी मंदिर में काटी। अगली सुबह मंदिर के पुजारी ने उसे उठाया। पुत्र के निर्णय को सुनकर रमाशंकर उसे घर से निकाल देता है। रविंद्र अपने प्रिंसिपल के घर रहने के लिए जाता है, किंतु यह समाचार उसके पिताजी को मिलने पर वह क्रोधित हो गांव वालों के साथ प्रधानाचार्य को धमकाने जाता है, जिस कारण प्रधानाचार्य ना चाहते हुए भी रविंद्र को घर नहीं रख सके। अंत में रविंद्र शहर के एक मंदिर में प्रसाद खाकर पेट भरता है और वहीं रहने लगता है।
वह मंदिर कॉलेज के पास था। दूसरी रात भी मंदिर में सोने के कारण मंदिर के पुजारी उसे अगली सुबह उठा रहे हैं। बच्चों, यह तो थी अब तक की कहानी। आशा करती हूँ आपको अच्छे से समझ में आई होगी। बाकी की कहानी को हम अगले सेशन में जानेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।